पूजा करते समय आपके दीपक की बाती कई बार पूरी जल जाती है तो कई बार आधी रह जाती है, तो इसका क्या मतलब होता है? आज मैं आपसे इसी विषय में चर्चा करूंगी कि दीपक की बाती का पूरा जलना या अधूरा रहना किस ओर संकेत करता है। पर उससे पहले जय भोलेनाथ दोस्तों, मैं मंजू कुमार अपने Shiv Parivaar चैनल में आप सबका दिल से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नई नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मित्रों, प्राचीन काल से ही दीपक से जुड़ी कई मान्यताएं प्रचलित है और हमारे पुराणों में भी दीपक से संबंधित महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं। दीपक के द्वारा भी हमें भगवान के कई प्रकार के संकेत मिल सकते हैं। जब आप पूजा पाठ शुरू करते हैं और पूजा पाठ करते करते आपको महीने, दो महीने, साल या कई साल हो जाते हैं तो आपके जो इष्ट देव हैं उनकी कृपा आनी शुरू हो जाती है और वो आपको कुछ संकेत देना शुरू कर देते हैं, जिन संकेतों से आप जान सकते हैं कि जो पूजा आप कर रहे हैं उससे वो प्रसन्न हैं या फिर नहीं है, पूजा उन तक पहुंच रही है या फिर नहीं पहुंच रही है, उन्हें आपकी पूजा स्वीकार है या फिर नहीं। तो कई बार ऐसा होता है कि जिन घरों में बुरी शक्तियां यानी नकारात्मक शक्तियां वास करती है तो उनकी पूजा उनके इष्ट देव तक नहीं पहुंच पाती और उस पूजा को वो बुरी शक्तियां ग्रहण कर शक्तिशाली बनते हैं। इसके कारण जो साधक है, पुजारी है, वो जितनी ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं उसके घर में उतनी ही परेशानियां बढ़ती है, क्योंकि जिस तरीके से नकारात्मक शक्ति को अगर पूजा पाठ मिलने लगे तो वो बलवान हो जाती है और उसका नकारात्मक प्रभाव ही होता है। उसी प्रकार से अगर सकारात्मक शक्ति को वो पूजा प्राप्त हो तो सकारात्मक प्रभाव मिलता है आपको। घर में सुख शांति होती है, घर में बरकत होती है। पर होता क्या है कि जिन घरों में बुरी शक्ति होती है वो आपकी पूजा को ग्रहण करते हैं, जिसकी वजह से आप में और आपके भगवान में बहुत दूरियां हो जाता है, जिसके कारण उनकी कृपा आपको नहीं मिलती। तो दीपक के कुछ ऐसे संकेत होते हैं जो आपको बताते हैं कि आपके इष्ट देव की कृपा आपके ऊपर है। जैसे दीपक में फूल बनता है तो वह संकेत है कि आपकी पूजा भगवान तक पहुंच रही है और आपकी पूजा से भगवान संतुष्ट हैं, भगवान आपके साथ हैं और किसी न किसी रूप में आपकी सहायता कर रहे हैं। या फिर दीपक की लौ का भभकना, तीव्र होना या मंद होना, ये सभी संकेत आपके इष्ट देव आपको देते हैं। पर जब बात करते हैं कि बाती पूरी जल जाए या अधूरी रह जाए तो उसका कई लोग साइंटिफिक तरीका भी निकालते हैं कि उसमें तेल कम था या घी कम था, जिस वजह से बाती पूरी नहीं जली। तो देखिए मित्रों, मानो तो देव नहीं तो पत्थर, ये सब आपके विश्वास पर है। जैसे साइंस कहती है मूर्ति को कि ये पत्थर है, पर हमारा विश्वास कहता है कि वो हमारे इष्ट देव हैं। आपकी जो भक्ति और विश्वास होता है वही आपको ईश्वरीय कृपा को अनुभव कराने में मदद करता है। sanatan dharm में दीपक का विशेष महत्व होता है, वो देवता का प्रतीक होता है। जितने भी हिंदू लोग हैं वो पूजा पाठ में दीपक जरूर जलाते हैं सुबह शाम। बिना दीपक के पूजा कभी भी सफल नहीं होता। और उसी दीपक में कई ऐसे उदाहरण आपको देखने को मिलते हैं जो आपको बताते हैं कि आपके इष्ट देव की कृपा आपके ऊपर है या फिर नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि दीपक की बाती का पूरा जल जाना सकारात्मक संकेत ही होता है और इसका मतलब है कि भगवान आपसे बहुत खुश हैं, उनकी कृपा आपको मिल रही है। मुझे पूरा भरोसा है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। भगवान भोलेनाथ आप पे और आपके पूरे परिवार पे अपनी असीम कृपा बनाए रखे, इसी कामना के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए जय भोलेनाथ।